अच्छकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट अंगल पर मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो IPL 2022 के मेगा उक्षन के बाद जहां पर सभी 10 टीमों का स्क्वेड अप पूरी तरीके से तयार हो चुका है और ऐसे में दोस्तों सभी के मन में ये सवाल है कि IPL 2022 की शुरुआत कब होगी इसको लेकर मेरे पास काफी ज़दा कमेंट्स भी आए हैं वहीं पर IPL 2022 का फॉर्मेट किस प्रकार का रह सकता है तो बहुत ही ज़दा इंपोर्टेंट और इंफॉर्मेटिव ये वीडियो होने वाली है आप सभी IPL 2022 के फैंस के लिए इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा लेकिन वीडियो में आएके पढ़ने से पहले आप सबसे बस इतनी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं जिसमें शामिल है वानखेडे स्टेडियम, ब्रेबॉंड स्टेडियम और डी वाई पाटल स्टेडियम इन तीन स्टेडियम पर ही आपको IPL 2022 के सभी 70 लीग मैचेस होते हुए नजर आएंगे इसके लावा बात कर लें प्लेओफ मुकाबलों की तो जो चार प्लेओफ मैचेस हैं वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम एहंदाबाद में कराए जाएंगे तो टोटल चार वेन्यूस पर आपको IPL 2022 के सभी मैचेस होते हुए नजर आएंगे और इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है COVID-19 क्योंकि COVID-19 के सुचुएशन को देखते हुए BCCI का यही प्रायास है कि ट्रैवलिंग कम से कम हो और प्लेयर्स जो है वो ज़्यादा ट्रैवल ना करें जिससे कि जो वायरेस स्प्रेड होने का खत्रा है वो कम हो के लावा दोस्तों अब बात कर लेते हैं IPL 2022 के फॉर्मैट की तो इस बार का IPL 2022 का फॉर्मैट पूरी तरीके से बदलने वाल है क्योंकि IPL 2022 से दो नई टीमें भी एड़ हो रही है आठ एक्जिस्टिंग टीम्स के अलावा जिसमें शामिलें लखनो उसो पर जैंड्स और गुजराद टाइटन्स तो दोस्तों इन दो नई टीमों के एड़ होने के बाद IPL 2022 10 टीमों का IPL होगा और इन 10 टीमों को दो ग्रूप में बाटा जाएगा ग्रूप A और ग्रूप B और BCCI बहुत ही जल्द इन दोनों ग्रूप की टीम्स का भी अनॉंसमेंट करने वाल है इसके अलावा मैं आपको बता दो कि IPL 2022 में टोटल 74 मैचेस खेले जाएंगे दोस्तों बात कर लेते हैं IPL 2022 की स्टार्टिंग डेट को लेकर कि IPL 2022 की शुरुआत कब से देखने को मिल सकती है तो दोस्तों BCCI ने पहले जो प्लान बनाया था उसके अनुसार IPL 2022 की शुरुआत 27 मार्ट से होने वाली थी जबकि इसका फाइनल मुकाबला 29 माई को खेला जाने वाला था लेकिन दोस्तों अब BCCI इस प्लान को चेंज करने वाला है क्योंकि IPL 2022 की शुरुआत 27 मार्ट से होती है तो फिर कई सारे ऑस्टेलियन प्लेयर्स IPL 2022 के शुरुआती मुकाबलों में एवलेबिल नहीं उपाएंगे क्योंकि ऑस्टेलियो और पाकिस्तान की सिरीज चल रही होगी इसलिए दोस्तों BCCI इस प्लान को चेंज करने वाला है और जो दो टेंटेटिव डेट्स निकल कर आ रही है उसके अनुसार IPL 2022 की शुरुआत आपको 2 अपरेल या फिर 4 अपरेल से होते हुए नज़र आ सकती है वहीं पर इसका जो फाइनल मुकाबला है वो जून के साड़े साथ बज़े से खेला जाएगा दोस्तों ये रही IPL 2022 के Venues, Formats और Starting Date को लेकर सभी latest updates I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेर करें और आप हमारे चैनल को ज़रूर सस्क्राइब क में ये जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि IPL 2022 का पहला मुकाबला किन दो टीमों की बीच होना चाहिए इसके लावा आप IPL 2022 के लिए कितना ज़्यादा excited हो और आपको क्या लगता है कि IPL 2022 का खिताब कौन सी टीम जीच सकती आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बता कर दो आप है